नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का हमारे चेनल भक्ती ज्यान में दोस्तों आज में आपको बढ़ सावित्री ब्रत की कथा सना रहा हूं भद्र देश के एक राजा थी, जिनका नाम अस्वपती था भद्र देश के राजा अस्वपती के कोई संतान ना थी उन्होंने संतान की प्राप्ती के लिए मंतोर चारण के साथ प्रतिदन एक लाख आवतियां दी, 18 बरसों तक ये क्रम जारी रहा इसके बाद सावित्री देवी ने प्रिकट होकर बढ़ दिया कि राजन तुझे एक तेजस्वी कन्या पैदा होगी सावित्री देवी की कृपा से जर्म लेने के कारण से कन्या का नाम सावित्री रखा गया कन्या बड़ी होकर बेद रूप बान हुई योग बर्ना मिलने की वज़े से सावित्री के पिता दुखी थे उन्होंने कन्या को सोयम बर तलासनी वेजा सावित्री तपोवन में बटगने लगी वहां सालो देश के राजा दुमस सेयन रहते थे क्योंकि उनका राज किसी ने छीन लिया था उनके पुत्र सत्यवान को देखकर सावित्री ने पती के रूप में उनका बरण किया रिशी राज नारज को जब ये बात पता चली तो वह राजा अस्वपती के पास पहुंची और कहा कि राजन ये आप क्या कर रहे हैं सत्यवान गुणवान है धर्मात्मा है और बलवान भी है पर उसकी आयू बहुत छोटी है वह अलपायू है एक बर्स के बाद ही उसकी मृत्ति हो जाएगी रिशी राज नारज की बात सुनका राजा अस्वपती घोर चिंता में डूब गई सावित्री ने उनसे कारण पूछा तो राजा ने कहा पूत्री तुमने जिस राजकुमार को अपने बर के रूप में चुना है वह अलपायू है तुम्हें किसी और को अपना जीवन साथी बनाना चाहिए इस पर सावित्री ने कहा पिता जी आरे कन्याए अपने पती का एक वार ही बरन करती है राजा एक वार ही आगया देता है और पंडत एक वार ही प्रितिग्या करते ही और कन्यादान भी एक वार ही किया जाता है सावित्री हट करने लगी और बोली मैं सत्यवान से ही विवा करूंगी राजा अस्वपती ने सावित्री का विवा सत्यवान से कर दिया सावित्री अपने ससुराल पहुंचते ही साथ ससुर की सेवा करने लगी सामे बीत्ता चला गया नारद मुनी ने सावित्री को पहले ही सत्तिवान की मिर्त्यु की दिन के बारे में बता दिया था वे दिन जैसे जैसे करीब आने लगा सावित्री अधीर होने लगी उन्होंने तीन दिन पहले से ही उपवास सुरू कर दिया नारद मुनी द्वारा कथित नेशित तिथी पर पित्रों का पुजन किया हर दिन की तरह सत्यवान उस दिन भी लकड़ी काटने जंगल चले गई सा सावित्री अपना भविष समझ गई सत्यवान के सिर को गोद में रखकर सावित्री सत्यवान का सिर सहलाने लगी तब ही वहां यम्राज आते दिखी यम्राज अपने साथ सत्यवान को ले जाने लगे सावित्री उनके पीछे पीछे चल पड़ी यम्राजें सावित्री को सम और से कोई भी बर्दान मांगो। सावित्री ने कहा कि मेरे साथ सासर बनवासी और अंदे ही उन्हें आप दिवय जोती प्रदान करें। यमराज ने कहा ऐसा ही होगा। जाओ अब लोट जाओ। लेकिन सावित्री अपने पती सत्यवान के पीचे पीचे चलती रही। यम्राज ने कहा देवी तुम बापस जाओ, सावित्री ने कहा भगवान मुझे अपने पतिदेव के पीछे पीछे चलने में कोई परिशानी नहीं है, पति के पीछे चलना मेरा कर्तब भी है, यह सुनकर उन्होंने फिर से उसे एक और बर मांगने के लिए कहा, सावित्री ब को तीसरा बर्दान मांगने को कहा, इस पर सावित्री ने सो संतान और सो भाग का बर्दान मांगा, यम्राज ने इसका बर्दान भी सावित्री को दे दिया, सावित्री ने यम्राज से कहा कि प्रभू मैं एक पतिविर्था पत्नी हूँ और आपने मुझे पुत्रवती होन का आसिवा दिया है यह सुनका यम्राज को सत्यवान के प्राण छोड़ने पड़े यम्राज अंतर ध्यान हो गई और सावित्री उसी बट ब्रक्ष के पास आ गई जहां उसके पती का मिरत शरीर पड़ा था सत्यवान जीवित हो गया और दोनों खुसी-खुसी अपने राजी की ओर चल पड़ें दोनों जब गर पहुँचें तो देखा कि माता पिता को दिब बेजोती प्राप्त हो गई है इस प्रकार सावित्री सत्यवान चिरकाल तक राज जिसों को भोगते रहें अत्य हैं अत्यी बटा सावित्री के अनुरूप ही प्रतम अपने साह सुसर का कोई संकट आया भी हो तो वै टल जाता है बोलो धर्मराज जी माराज की जै